Hey guys, welcome to my channel The Engineering Buddy So, आज का वीडियो काफी important वीडियो होने वाला है क्योंकि बहुत सारे students OTP का problem face कर रहे हैं Means, वो forget password या forget username कर रहे हैं बट उनको OTP नहीं आ रहे हैं बहुत दिन से try कर रहे हैं बट फिर भी OTP नहीं आ रहे हैं मैं already इस topic पर वीडियो बना चुका हूँ कि कौन-कौन से reason हो सकते हैं कि OTP क्यों नहीं आ रहा है So, I button में आ रहा होगा, जा कर देख रहे हैं इस वीडियो में मैं सिर्फ phone number के उपर बात करूँगा कि समझो कि आप phone number दिये होंगे बता नहीं किसका phone number दिये होंगे आपको याद ही नहीं कि मैंने कौन सा phone number दिया है तो phone number को कैसे change करना है So, O बताने वाला हो आज की वीडियो में ताकि अगर आपने किसी अपने relatives का पापा का या मम्मी का दिया होगा तो फिर अभी आप change करके आप अपना phone number दे सकते हों और फिर आपको OTP आपके phone में आएगा इस वीडियो में यह नहीं बताऊंगा कि आप forget username, forget password कैसे कर सकते हो क्योंकि इसका भी वीडियो मेरे चानल पे अल्रेडी है So, इसका भी वीडियो के link आपको i button में मिल जागा जागर जरूर देख लेना इस वीडियो के बाद So, इस वीडियो में जो लोग बहुत दिन से OTP का problem face कर रहे हैं यह वीडियो उनके लिए हैं So, जरूर देखे, last तक काफी important वीडियो है आपके लिए So, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप में चानल पे नए हो अभी तक चानल को सब्सक्राइब ने किया है तो जल्द जल्द चानल को सब्सक्राइब कर देना मेरे चानल पे आईसे ही महाडेविडी के related updates आपको time to time मिलेंगे semester के important questions मिलते हैं हमने अभी अपने चानल पे प्लेश्मेंट के सीरीज स्टार्ट किये हैं काफी important वीडियो हम upload करते हैं चानल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि वीडियो आते ही आपको notification मिल जाया आपसे कोई वीडियो मिस्ट ना हो सो अब चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं सो हम आ गए है महाडियविडी के website पे इस website का link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा सो जैसे कि मैं बोल रहा था कि OTP का problem बहुत दिन से बचे face कर रहे हैं सो जैसे कि आप forget username पे click करते हो इधर देख सकते हो कि इधर आपको phone number मांग रहा है तभी जाके आप new username करेट कर सकते हो बट आपको पता है नहीं कि आपने कौन सा phone number दिया था सो आज मैं वही बताने वाला हो कि कैसे अपने phone number को change करें सो हम back to login पे जाते हैं सो आप इधर देख सकते हो इधर grievances लिखा हुआ है grievance and suggestion इस पे आपको click करना है इधर आप देख सकते हो कि आपका नाम, phone number जो मतलब जरूरी नहीं कि जो आपने दिया था जैसे कि आप भूल गये हो कि कौन सा नमर आपने रिजिस्टर करने time दिया था बस आप आपको जो भी आपका personal phone number होगा new phone number जो आप देना चाहते हो, ओ phone number इधर लिख देना अपना email id लिख देना सब जो भी इधर जो मांग रहा है ओ लिख के और फिर इधर comment में लिख देना इधर comment में लिख देना कि जो भी आपका problem होगा जैसे कि जरूर नहीं कि आप ये grievances सिर्फ phone number के लिए कर सकते हो आप कोई भी problem के लिए grievances कर सकते हो तो इधर आप लिख देना कि मेरा पुराना जो phone number था मैं बोल गया हो so new phone number मैं ये चाहता हो ये update करना चाहता हो इधर लिख के आप like Hindi, English, Marathi आप जो language में चाहो लिख सकते हो so फिर आपको एक mail आएगा कि आपको कौन सा phone number था and जो भी problem होगा आप grievances कर सकते हो and वो लोग आपको solution दे देंगे and ये आपको mail पे आएगा okay so I hope आपको वीडियो पसंद आए होगी वीडियो पसंद है तो वीडियो को like जरूर कर देना and ये चानल पे placement series स्टार्ट हुआ है so जरूर जाकर देखना जाते जाते चानल को जरूर सब्सक्राइब कर देना and महाड़ी वीटी के related कुछ भी डाउट होगा so comment section में पूछ रेना मैं आपके डाउट ट्लेर कर दूँगा thank you for watching and stay safe